बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं Mubeen Murtaza और आज की वीडियो में हम pixellab में backgrounds बनाना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। pixellab में हमें कुछ पहले से ही backgrounds वगैरह मिल जाते हैं, लेकिन इसके अलावा आज हम खुद gradient से बैकग्राउंड बनाना सीखेंगे। तो जैसे ही बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पर आना है, आगे मैं कलर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेती हूँ। ये न्यू टेक्स्ट को हम डिलीट कर लेंगे और कलर वाले ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ से तो हम सॉलिड कलर ले सकते हैं, लेकिन इसके आगे आपको gradient का ऑप्शन नज़र आता है। इस ऑप्शन की मदद से हम अपना जैसा चाहें बैकग्राउंड तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हमें कुछ ग्रेडियंट्स जो हैं वो पहले से मौजूद मिलते हैं pixellab में। बैकग्राउंड बनाने के लिए हमें प्लस वाले साइन पर जाना है और इसके बाद जैसे हमने आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर दो कलर्स हैं और इसकी जगह पर आप कोई भी कलर ले सकते हैं। जैसे हम मैंने इसको एरो आपको दो नज़र आ रहे हैं, ठीक है, एक ये दूसरा ये। जिस एरो पर आप टैप करेंगे वो सिलेक्ट होगा, ठीक है। देख सकते हैं इसके आउटलाइन सी लग जाती है, इसका मतलब है कि ये सिलेक्ट है, इसका कलर चेंज होगा। कलर वाले ऑप्शन पर जाने के बाद अब हमारे पास आ गया है कलर पैनल। आपने इसमें से कोई भी कलर जो आप चाहें वो ले सकती हैं। ये मैंने ब्लू कलर ले लिया है, इसको ओके कर दिया, ठीक है। देख लीजिए ये यहाँ से ये वाला कलर चेंज हो चुका है। अब बाकी ये वाला कलर है, अब आप इसकी जगह कोई भी कलर ले सकती हैं। तो मिसाल के तौर पर हम ये कलर ले लेते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो तीन बॉल सी नज़र आ रही हैं, इनका क्या काम है कि ये सबसे पहले वाली है। आप जो कलर सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, जो जो मैंने कलर सेलेक्ट किया है यहाँ पर ये वाला, इस कलर को अगर आप मज़ीद लाइट करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन से मज़ीद लाइट ले, लेकर जा सकते हैं। आप इसका फ़र्क यहाँ से ऊपर से देख सकते हैं। लाइट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन से कर सकते हैं और इस कलर से डार्क की जानिब आना चाहें तो आप इस वाले ऑप्शन से आ सकती हैं, यानी कि ये जो दरमियान वाला है इससे। देख लीजिए ये आपको कलर को बिल्कुल डार्क से डार्क करता जाता है। और इसके अलावा आखिरी वाला ऑप्शन है ये ट्रांसपेरेंट का, यानी कि ये आपका बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा इससे कलर। तो मैंने ये कलर ले लिया है, अब हम इसे ओके कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा बैकग्राउंड का ये कलर आ गया है। और अगर अब हम इसको, मैं तो आपको समझाने के लिए कर रही हूँ, इसके अलावा आप कलर ख़ुद बना लीजिएगा। ये मैं ब्लू कलर को रेड ले लेती हूँ ताकि ये थोड़ा सा खूबसूरत कलर बन जाए, पहले वाला अच्छा नहीं लग रहा था। तो ये देख लीजिए ये कलर हमारे पास आ गया। और इसको अगर आप देख लीजिए ये ऊपर और नीचे की जानिब है, अप एंड डाउन। अगर आप इसे चाहती हैं कि ये रेड कलर यहाँ इस दाएं और बाएं जानिब आ जाए तो आपके पास ऊपर यहाँ पर शेप्स यानी कि स्क्वायर शेप में आप देख लीजिए, थोड़ा सा गौर कीजिए, आपको इसकी समझ आ जाएगी। अगर इस तरीके से दाएं और बाएं आप चाहती हैं तो आप पहले वाले ऑप्शन पर करेंगी तो ये आपका दाएं और बाएं तरफ आ जाएगा। और इसके अलावा आप इसकी मदद से आप इसे मज़ीद जिस तरीके से चाहती हैं आप वैसा कर सकते हैं। देख लीजिए इसे मैंने एक कोने पर रखा, और ये दूसरी साइड को मैं ऊपर लेकर गई तो ये इस तरीके से हमारा बैकग्राउंड बन गया। इसको अगर आप ऐसे करें, इसको नीचे की जानिब करें तो ये दूसरी तरह दूसरी तरह से कलर ऊपर नीचे हो गए हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहती हैं ये ऊपर और नीचे की जानिब हो तो ये जैसे कि पहले था, ठीक है। अगला ऑप्शन है कि ये एक कोने पर, यानी कि जैसे कि मैंने आपको पहले भी बता दिया, इसको मूव करते हुए। वैसे तो हम एक ही ये ये जो आपको अभी नज़र आ रहा है इसको ही मदद से हम इसको ये ऐसे कर सकते हैं जैसे कि मैंने पहले वाले ऑप्शन पर आपको बताया। और अगर इसे ऊपर और नीचे करें तो ये दूसरे ऑप्शन वाला बन जाएगा जैसे कि ये है। और अगर ये देखें तीसरा वाला ऑप्शन ये कोने में है, हम इसे मूव करते हुए जैसे हम चाहें हम वैसा बना सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहें कि दरमियान में रिंग की तरह हो तो वो आप इस ऑप्शन से कर सकती हैं। और अगर आप चाहें कि ये जो बीच में कलर है रेड कलर ये साइड्स पर चला जाए और साइड्स वाला बीच में आ जाए तो आप इस ऑप्शन से कर सकती हैं। ये देख लीजिए। और इसके अलावा अगर आप चाहती हैं कि ये कलर ऊपर की जानिब हो सेंटर से इस तरीके से, तो उसका ये वाला ऑप्शन है, यानी कि इसमें देख लीजिए, सॉरी ये वाला नहीं, ये वाला, तो ये ऊपर की जानिब है और ये दूसरा कलर नीचे की जानिब। अगर आप कलर को थोड़ा ऊपर नीचे यानी कि करना चाहें वो आप इस एरो की मदद से कर सकती हैं, ये देख लीजिए। और इसके अलावा आप जिस तरीके से भी बनाना चाहें अपना बैकग्राउंड आप बना सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, आप इस तरीके से खुद बैकग्राउंड बना सकती हैं। देख लीजिए, अगर आई इस तरफ मैंने किया तो ये थोड़ा सा लाइट हो गया, अगर आप इसको दूसरी तरफ करते जाएंगे तो ये डार्क होता जाएगा, ठीक है। तो ये बात हमारी हो गई backgrounds की। इसके अलावा आप जो कि मैं बहुत ज़्यादा अहम चीज़ समझती हूँ वो ये है कि आप जिस तरीके से ये बना रही हैं, आप यहाँ पर इसको यहाँ तक रहने दें या आप यहाँ से ये तीसरा वाला ऑप्शन मैं ले रही हूँ, ठीक है, इसको यहाँ पर नीचे की जानिब कर लें या हम ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पर मैंने रहने दिया और इसे आप कितना भी रख सकती हैं, इतना रहने देते हैं। आपको समझाने के लिए कह रही हूँ, जैसा आपको चाहिए आप वैसा बना सकती हैं। इसे यहाँ से मैंने जो येलो वाला कलर था, मैं चाहती हूँ कि ये ट्रांसपेरेंट हो जाए, यानी कि इसके बाद मैं आपको पोस्ट भी बनाकर दिखाऊंगी कि आप इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे यहाँ से हम ओके कर लेते हैं, ये देख लीजिए ये हमारा इस तरीके से बन गया। मैं जैसे ही इसे ओके कर लेती हूँ तो ये यहाँ पर आ गया। अब इसको मैं ज़रा सा सेट कर लेती हूँ इस तरीके से, देख लीजिए मुझे ऐसा चाहिए तो ये वैसा हो गया। इसको थोड़ा सा मैं ऐसे करके थोड़ा सा पीछे की जानिब कर रही हूँ तो ये थोड़ा सा हमारा साइज़ में भी बढ़ बढ़ गया है। तो इसे मैं यहाँ से सेव कर लेती हूँ। सेव करने के लिए ये देख लीजिए इमेज फॉर्मेट जो है ये पीएनजी है क्योंकि हमने इसे ट्रांसपेरेंट किया हुआ है। सेव टू गैलरी कर लें। वैसे यहाँ से आ, क्वालिटी अल्ट्रा रखकर आपने सेव करना है। ठीक है, एक ये हमारे पास हो गया। और अब हम इसके अलावा जो यहाँ पर ऊपर अगर आप देखें तो ये वाला ऑप्शन है, ठीक है। अब आपके पास ये है, इसे ये देख लीजिए, जो अक्सर आप पोस्ट वगैरह देखते हैं कि ऊपर कोई भी पिक लगी होती है और वो ब्लर सा नीचे कलर कोई भी होता है, उसके ऊपर कोई अशार या कुछ भी लिखा हुआ होता है, तो वो बिल्कुल सेम इसी तरीके से होता है। वैसे तो गूगल से भी पी एन जी वगैरह इस तरह की पी एन जी मिल जाती हैं, लेकिन ये आपको खुद बनाना सिखाया जा रहा है, तो आप इस तरीके से भी ले सकते हैं। ये देख लीजिए, ये थोड़ा सा टेढ़ा है, इस वजह से इसका उसमें भी फ़र्क आ रहा है। ठीक है, अब ठीक हो गया। और यहाँ पर ऊपर भी इसका ऑप्शन है, आप कर सकते हैं। ये देखें, ये थोड़ा सा सर्कल शेप में आ रहा है और ये थोड़ा सा बराबर, यानी कि बिल्कुल बराबर आ रहा है, तो ये भी कर सकती हैं। तो हमारा बैकग्राउंड बनकर तैयार हो चुका है। आप इस तरीके से मुख्तलिफ backgrounds बना सकते हैं ख़ुद और अपनी डिज़ाइनिंग में, एडिटिंग में इस्तेमाल कर सकती हैं। तो इसको इस्तेमाल करना भी मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में बताऊंगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि इससे मेरी नई आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आप तक पहुँचती रहेंगी। अल्लाह हाफिज़।